एक दिन शाही नाई दाढ़ी बनाने के लिए आया तो राजा कृष्णदेव राय सोए हुए थे। नाई ने सोते हुए ही उनकी दाढ़ी बना दी। उठने पर राजा ने सोते हुए दाढ़ी बनाने पर नाई की बहुत प्रशंसा की। राजा उससे बहुत प्रसन्न हुए और उसे इच्छानुसार कुछ भी मांगने को कहा। इस पर नाई बोला, महाराज, मैं आपके शाही दरबार का दरबारी बनना चाहता हूँ। राजा नाई की इच्छा पूरी करने के लिए तैयार हो गए। नाई की उच्च नियुक्ति का समाचार जैसे ही चारों ओर फैला, अन्य दरबारी यह सुनकर व्याकुल हो गए। सभी ने सोचा कि अज्ञानी व्यक्ति दरबारी बनकर अपने पद का दुरुपयोग कर सकता है। सभी दरबारी समस्या के समाधान के लिए तेनाली राम के पास पहुंचे। तेनाली राम ने उन्हें सहायता का आश्वासन दिया। अगली सुबह राजा नदी किनारे सैर के लिए गए। वहां उन्होंने तेनाली राम को एक काले कुत्ते को जोर से रगड़ रगड़ कर नहलाते हुए देखा तो हैरान हो गए। राजा द्वारा कारण पूछने पर तेनाली राम ने बताया, महाराज, मैं इसे गोरा बनाना चाहता हूँ। राजा ने हंसते हुए पूछा, क्या नहलाने से काला कुत्ता गोरा हो जाएगा? महाराज, जब एक अज्ञानी व्यक्ति दरबारी बन सकता है तो यह भी गोरा हो सकता है, तेनाली राम ने उत्तर दिया। यह सुनकर राजा तुरंत समझ गए कि तेनाली राम क्या कहना चाहता है। उसी दिन राजा ने दरबार में नाई को पुनः उसका वही स्थान दिया जिसके लिए वह उपयुक्त था।